हेलो एवरीवन, स्वागत करती हूँ एक बार फिर से आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में। तो आज मैं बना रही हूँ mooli ki sabzi और उसी की रेसिपी आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ। देखिए, मूली की जो सब्ज़ी है बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। जैसे फैटी लीवर होता है या किसी फिर लीवर में कोई भी छोटी मोटी बीमारी होती है तो उसमें मूली की सब्ज़ी बहुत ही फ़ायदा करती है। तो उसके लिए सबसे पहले मैंने मूली के पत्तों को बिल्कुल बारीक बारीक काट लिया है। ये देखिए, बिल्कुल बारीक बारीक काटा है जिससे कि ये एक ही भाप में सब्ज़ी तैयार हो जाए। ज़्यादा पकाना नहीं है इसको, नहीं तो इसकी न्यूट्रिशन वैल्यू ख़त्म हो जाएगी। ये देखिए, मैंने सात से आठ लहसुन की कलियाँ ले ली हैं। ये ले ली है मैंने दो मूली छील कर, ये दो आलू ले लिए हैं और ये ले लिए मैंने बिल्कुल बारीक बारीक काट के प्याज। तो अब मैंने मूली के पत्तों को सबसे पहले धोकर रख दिया है अच्छे से, जिससे कि इनका पानी नहीं चढ़ जाए। तो जब तक मूली का पत्तों का पानी निकल रहा है तब तक हम अपनी सब्जियाँ काट लेते हैं। तो सबसे पहले देखिए, मैंने आलू को बिल्कुल बारीक बारीक काट लिया है इस तरीके से। ये काट ली है मैंने मूली। मूली भी मैंने बिल्कुल आलू की तरीके से ही बिल्कुल बारीक बारीक काटी है। यहाँ पर मैंने लहसुन की कलियों का पेस्ट बना लिया है। देखिए, ये लहसुन का पेस्ट भी हमारा तैयार हो गया है। अब फ्राई करने के लिए ले ली है मैंने लोहे की कढ़ाई। उसमें चढ़ा दिया है थोड़ा सा सरसों का तेल। और तेल को गर्म होने के बाद सबसे पहले डाल दूँगी थोड़ा सा मेथी दाना। मेथी दाना चटकने के बाद डाल दूँगी थोड़ा सा जीरा। उसके बाद डाल दूँगी इसमें मैं एक साबुत लाल मिर्च को मैंने चार पीस में तोड़ लिया है। और उसके बाद डाल दूँगी मैं प्याज। अब अच्छे से चलाते हुए मिक्स करेंगे और इसमें डाल देंगे अपना लहसुन का पेस्ट। ये देखिए, अब इसको अच्छे से भून लेंगे। जब लहसुन से अच्छी खुशबू आने लगेगी तो उसके बाद उसमें डाल देंगे मसाले। अब सबसे पहले डाल दूँगी मैं इसमें नमक। ये भुन गया है मसाला मेरा, ये देखिए। तो सबसे पहले मैं नमक डाल रही हूँ स्वाद अनुसार। थोड़ी सी डाल दूँगी हल्दी, थोड़ा सा धनिया पाउडर, थोड़ी सी डाल दूँगी हींग। देखिए, अगर आप लाल मिर्च खाते हैं तो आप लाल मिर्च भी डाल सकते हैं इसमें। तो ये अच्छे से मसाले हमारे मिक्स हो गए हैं। तो सबसे पहले डाल दिए मैंने इसमें आलू। आलू को अच्छे से भून लेंगे क्योंकि मूली के पत्तों को हम बहुत ज़्यादा टाइम तक नहीं पकाएँगे, तो इसलिए आलू को पहले ही हम भून लेंगे। आलू चलाने के बाद इसमें डाल देंगे हम मूली।
ये देखिए, अब मूली को ऐड कर देते हैं और अच्छे से चलाते हुए भून लेते हैं। और जब ये दोनों चीज़ें हमारी भुन जाएँगी तो उसके बाद डाल देंगे हम इसमें अपने मूली के पत्ते। तो अब ये मैंने मूली के पत्ते डाल दिए हैं। अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर देंगे और तीन से चार मिनट तक ऐसे ही हम खुले इसको पका लेंगे। देखिए, mooli ki sabzi को बहुत ज़्यादा टाइम तक नहीं पकाना है, तीन से चार मिनट तक ही पकाना है, वो भी खुली और फुल गैस पर। उसी में वो हमारी सब्ज़ी तैयार हो जाएगी, क्योंकि आलू हमारे पक चुके हैं, मूली भी, और ये पत्ते इतने बारीक कटे हुए हैं कि दो से तीन मिनट में ही हो जाएँगे। तो इस तरीके से mooli ki sabzi तैयार हो जाएगी। तो इसे आप गर्मा गर्म किसी भी दाल के साथ या किसी भी रेसे वाली सब्ज़ी के साथ बनाइए या फिर ब्रेकफास्ट में पराठे के साथ बनाइए। खाने में टेस्टी भी लगती है और ये बहुत ही हेल्दी होती है, लीवर के लिए बहुत फ़ायदेमंद होती है। तो यहाँ गर्मा गर्म मैं सर्व करने के लिए निकाल रही हूँ एक बाउल में। तो आप सभी को मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो नई रेसिपी के साथ। Thank you so much.